सुप्रभात बच्चों, इस लेसन को मतलब हमारे जो तीसरा लेसन है Aankh michouni ni ka khel, इसे हमने हमारी जो पहली तासिका थी उसमें देखा था। आज हम इस लेसन के जो सवाल जवाब है वो हम इस वीडियो में देखेंगे, ठीक है। तो पहले इस शब्दार्थ जो है यहाँ पर दिए गए हैं उनको देखेंगे, ठीक है। तो शब्दार्थ का मीनिंग देखेंगे और उसके बाद हम क्या करेंगे, इस क्वेश्चन आंसर्स को सॉल्व करेंगे, ठीक है। तय करना यानी क्या करना, निश्चित करना, ओके। तो यह यहाँ पर क्या किया बच्चों ने, जो Aankh michouni ni ka khel है इसे क्या कर दिया, खेलना उस उन्होंने तय कर दिया, मतलब निश्चय कर दिया है, यही खेल हम क्या करेंगे, खेलेंगे, ठीक है। सन्नाटा छाना मतलब आवाज़ न होना, यानी कि सभी बच्चे क्या हो गए थे, वहाँ पर छिप गए थे और इसीलिए वहाँ पर बिल्कुल भी आवाज़ नहीं हो रही थी, सन्नाटा छा गया था, ओके। झांका यानी झरोखा और देखा मतलब जैसे हम कैसे देखते हैं, देखिए अगर हम छिपे बैठे हो और वो कोई हमें पकड़ने आ रहा हो तो हम कैसे उसकी, उम, थोड़ी सी खिड़की से या किसी भी वस्तु के पीछे से थोड़ा सा देखते हैं ना, उसे क्या कहते हैं, झांकना। उसके बाद देखिए आहट, हल्की आवाज़। आहट यानी कि किसी भी छोटी सी छोटी आवाज़ को क्या कहते हैं, आहट कहते हैं, ओके। गायब होना, दिखाई न देना। तो सभी बच्चे छिप गए थे, सभी बच्चे क्या कर रहे थे, हॉल में थे, खेलने की जगह पे थे, लेकिन वहाँ पर जब वो प्रकाश आया तो वहाँ पर बिल्कुल भी कोई भी दिखाई नहीं दे रहा था, सभी गायब हो रहे थे, मतलब वो वहाँ पर वहाँ से कहीं और जाकर छिप गए थे, ओके। उसके बाद गूंज उठा, आवाज़ से भर जाना। देखिए प्रकाश, अ, को जब, अ, किशोर ने पकड़ा तो क्या हो गया, सभी बच्चे उसे किशोर चोर किशोर को चोर ऐसे सभी चिल्लाने लगे और इसीलिए बहुत ही आवाज़, बहुत ही शोर हो गया था वहाँ पर, ओके। उसके बाद हम क्या करेंगे, अभी इस लेसन के जो सवाल जवाब है देखिए। बच्चे, पहला सवाल है यहाँ पर देखिए, नीचे दिए गए व प्रश्नों के उत्तर लिखिए, ओके। तो इसमें से पहला सवाल है, बच्चे क्यों इकट्ठा, देखिए इकट्ठा कैसे शब्द लिखा है, ई क आधा ठ और उसे ठ जोड़ा गया है और उसको आ की मात्रा दी है, इकट्ठा हुए थे, ओके। तो यहाँ पर आपको आंसर क्या लिखना है, देखिए बच्चे खेलने के लिए लिए इकट्ठा, देखिए इकट्ठा शब्द आपको कैसे लिखना है, ये आधा ठ उसे ठ जोड़े, इकट्ठा हुए थे। और ये आपको यहाँ पर दंडक देना है। इसे क्या कहते हैं, हिंदी का ये फुल स्टॉप होता है। खड़ी लाइन मतलब हिंदी का जो होता है फुल स्टॉप होता है। ओके, उसके बाद दूसरा हमारा सवाल देखिए, बच्चे क्यों इकट्ठा हो गए थे? बच्चे खेलने के लिए इकट्ठा हुए थे। ये हो गया हमारा इस सवाल का जवाब। ओके, उसके बाद हम देखेंगे अगला हमारा सवाल, वो है घर में सन्नाटा क्यों छा गया था? तो आपको पता है सभी बच्चे छिप गए थे, इसीलिए घर में सन्नाटा छा गया था। तो यहाँ पर आपको लिखना है क्योंकि, यहाँ पर क्यों है तो इसीलिए आपको आंसर लिखते हो कि यहाँ पर क्योंकि सभी बच्चे बच्चे छिप गए थे, छिप गए थे, इसीलिए सभी बच्चे छिप गए थे, इसीलिए उस घर में बिल्कुल भी सन्नाटा छाया था। ओके, समझ में आया आपको? ओके, उसके बाद हम देखेंगे हमारा जो अगला सवाल है वो है सोफे के पीछे कौन छिपा बैठा था? सर आपको पता होगा ना इसका आंसर, आपने देखा था, हमने लेसन भी देखा है पिछली तासिका में। तो यहाँ पर इसका आंसर होगा सोफे के सोफे के पीछे किशोर छिपा बैठा था। सोफे के पीछे किशोर बैठा छिपा बैठा था। तो ये आपको यहाँ पर ऐसे आंसर लिखना है। ओके, उसके बाद देखेंगे हम अगला हमारा जो सवाल है वो है बच्चे कहाँ छिपे थे? ओके, तो इसका उत्तर हम लिखेंगे बच्चे किसी चीज़ के नीचे किसी चीज़ के पीछे छिपे थे। ओके, तो ये हो गया इसका सवाल। और इस ये हो गया हमारा अंतिम इसमें से सवाल और उसका जवाब। तो इस तरह से बच्चों आपको क्या करना है, इस लेसन के सवाल जवाब लिखने हैं। ओके, उसके बाद हम देखेंगे अगला हमारा जो सवाल है वो है, नीचे दिए गए प्रश्नों के उत्तर एक शब्द में लिखिए। तो यहाँ पर हमने फुल सेंटेंस में इसके आंसर लिखे हैं, आपको यहाँ पर क्या करना है, एक ही शब्द में उसका आंसर लिखना है। ओके, तो यहाँ पर पहला इसमें से शब्द सॉरी क्वेश्चन है, बच्चे किसके घर में इकट्ठा हुए थे? तो इसका उत्तर है कुसुम और किशोर। कुसुम और किशोर, बच्चे कुसुम और किशोर के घर में खेलने के लिए इकट्ठा हुए थे। ओके, उसके बाद है अगला हमारा सवाल जो है, बच्चों ने किस खेल को खेलना तय किया? तो ये हमारा लेसन का नाम है, ये है Aankh michouni. तो ये आपको इस प्रकार लिखना है, Aankh michouni. ठीक से लिखिए और ठीक से देखिए। ओके, उसके बाद पहले चोर कौन बना? तो ये पता है आपको, पहले चोर कौन बना, वो है प्रकाश। इसके बाद में किशोर कहाँ छिपा था? तो यहाँ पर आपको लिखना है सोफे के के पीछे। किशोर कहाँ छिपा था? सोफे के पीछे। तो ये हो गए हमारे इस लेसन के सभी सवाल जवाब। तो बच्चों आपको क्या करना है, यही लेसन के जो सवाल जवाब है वो अच्छे से लिखने आना चाहिए और अच्छे से ध्यान में भी रखिए। ओके, उसके बाद अगला हमारा जो सवाल है वो है पेज नंबर 19 के जो सवाल है वो अभी हम देख रहे हैं। ठीक है, तो तीसरे नंबर पर जो हमारा क्वेश्चन है वो है सूची की सहायता से रिक्त स्थान भरिए। तो इसके हमको अभी सुलझाएंगे। ठीक है, आज डॉट डॉट का दिन था। आज किसका दिन था बच्चे, इस लेसन में आपको बताना है, आज की डेट नहीं बतानी।
आज इस लेसन में इसके आगे क्या लिखा है यहाँ पर? तो यहाँ पर लिखा है छुट्टी, मतलब ये आंसर यहाँ का करेक्ट है, तो आपको यहाँ पर छुट्टी लिखना है। ओके, तो ये हो गया हमारे आज छुट्टी का दिन था। ओके, ये हो गया हमारे पहले सवाल का जवाब। उसके बाद हम देखेंगे हमारा जो अगला सवाल है, आज तो डॉट डॉट खेलेंगे। तो इन बच्चों के इन बच्चों ने कौन सा खेल खेलना तय किया? Aankh michouni. तो ये है सही ऑप्शन, Aankh michouni. तो ये हो गया इसका जवाब। ओके, उसके बाद हम देखेंगे हमारा अगला जो सवाल है, सब के सब कहा डॉट डॉट हो गए। तो इसका राइट ऑप्शन ये है, गायब। सब के सब कहाँ गायब हो गए? ये किसने, किससे कहा? प्रकाश ने खुद से कहा, क्योंकि वो चोर बना था और सबको ढूंढ रहा था, इसीलिए तो उसे कोई भी मिल नहीं रहा था। अभी तो बच्चे यहाँ थे और थोड़ी ही देर में वो गायब हो गए, ऐसा उसे लगा। उसके बाद में देखिए, यह शोर चारों ओर गूंज उठा, गूंज उठा। ओके, उसके बाद अगला अंतिम शब्द है वो है बिल्कुल सन्नाटा छा गया। बिल्कुल सन्नाटा छा गया। क्यों छा गया? क्योंकि वहाँ पर जो बच्चे थे उन्होंने वो सारे के सारे छिप गए थे, इसीलिए। ठीक है, तो ये हो गया हमारा क्वेश्चन नंबर थ्री। ओके, अब हम देखेंगे हमारा जो अगला सवाल है वो है, नीचे दिए गए वाक्यों को पाठ के अनुसार क्रम में लिखिए। ओके, तो यहाँ क्या करना है बच्चों आपको, यहाँ पर जैसे इस लेसन का सीक्वेंस है, देखिए जैसे इस लेसन का सीक्वेंस बताया गया है, क्रम बताया गया है, पहले क्या होता है, उसके बाद क्या होता है, उसके बाद क्या होता है, ये यहाँ पर इस लेसन में जैसे बताया गया है वैसे ही आपको इसको क्या करना है, नंबरिंग करना है। ओके, तो यहाँ पर पहले क्या दिया गया है, देखो किशोर ढूंढने चला गया, उसका बाद है सुनील की आवाज़ आई, छुट्टी का दिन था, प्रकाश चोर बना, बिल्कुल सन्नाटा छाया, सभी बच्चे खेलना चाहते थे। तो ये वाक्य यहाँ पर दिए गए हैं। आपको यहाँ पर क्या करना है, उनके सामने आपको क्या करना है, उसका सही जो क्रम है उसका नंबर वह उसके सामने लिखना है, ओके। तो यहाँ पर पहले क्या होता है, देखिए पहले तो होता है छुट्टी का दिन, ओके, छुट्टी का दिन था तो इसे हम क्या करेंगे, वन नंबर लिखेंगे, ओके। उसके बाद अगला है, अगला क्रम के अनुसार अगला क्या है, सभी बच्चे, छुट्टी का दिन था इसलिए सभी बच्चे खेलना चाहते थे तो उसे हम देंगे दो नंबर, ओके। उसके बाद क्या होता है, अगला जो हमारा जो क्रम के अनुसार वाक्य जो आने वाला है वो है प्रकाश चोर बना, ओके। उसके बाद जब प्रकाश चोर बना था तो सभी बच्चे छिप गए थे, ओके। तो सुनील ने आवाज़ लगाई कि ढूंढो ढूंढो, ये सुनील की आवाज़ उसने, सुनील ने आवाज़ लगाई थी, ओके। उसके बाद सभी बच्चे छिप गए इसीलिए वहाँ पर सन्नाटा छा गया। और अंतिम जो सवाल है, जब प्रकाश ने किशोर को पकड़ा उस बाद में क्या हुआ, जो किशोर था वो सभी बच्चों को ढूंढने चला, ओके। तो ये हो गया इसका सही सीक्वेंस। देखिए six four one three five two, ये है इस वाक, इन वाक्यों का सही क्रम, ओके। पहले का आएगा छुट्टी का दिन था, दूसरे दूसरे नंबर पर आएगा सभी बच्चे खेलना चाहते थे, तीसरे नंबर पर आता है प्रकाश चोर बना, चौथे नंबर पर आता है सुनील की आवाज़ आई, मतलब वो ढूंढो ढूंढो वहाँ पर कहने लगा। उसके बाद आ गया बिल्कुल सन्नाटा छा गया, और उसके बाद आता है किशोर ढूंढने चला गया, मतलब किशोर जो है वो अंत में ढूंढने जाता है, जब प्रकाश उसे पकड़ता है तो किशोर ढूंढने जाता है, इसीलिए वो अंतिम है, ओके। उसके बाद अगला हमारा जो सवाल है वो है सही विकल्प पर सही का चिन्ह लगाइए, सही विकल्प पर सही का चिन्ह लगाइए। तो यहाँ पर क्या गया है, ये एक सवाल दिया गया है और उसके ये तीन ऑप्शंस दिए गए हैं। तो इन ऑप्शंस को आपको क्या करना है, सही क्रम में उसे लगाना है। तो यहाँ पर सवाल क्या है, देखिए, बच्चे क्या करना चाहते थे, सोना, पढ़ना, खेलना। तो इसका राइट आंसर है खेलना। तो यहाँ पर आपको ऐसे टिक मार्क का चिन्ह लगाना है। उसके बाद बच्चों ने कौन सा खेल खेला, तो यहाँ पर क्रिकेट, Aankh michouni, हॉकी। तो यहाँ पर राइट ऑप्शन है Aankh michouni. पहली बार चोर कौन बना? तो पहली बार चोर बना किशोर बना नहीं बना, सुनील बना नहीं, तो पहली बार प्रकाश चोर बना। ओके, तो ये हमारा अगले पन्ने पर चौथे नंबर पर जो सवाल है वो देखेंगे हम, मतलब घ नंबर पर वो है दूसरी बार चोर कौन बना। देखिए पहली बार चोर प्रकाश बना था, लेकिन यहाँ पर सवाल क्या है, दूसरी बार चोर कौन बना। तो यहाँ पर आपको लिखना है पहले प्रकाश ने किसको पकड़ा, किशोर को पकड़ा, तो किशोर दूसरी बार चोर बना, ये है राइट ऑप्शन। ओके, उसके बाद अगला और अंतिम जो सवाल है वो है खेल कितनी देर तक चला, थोड़ी देर, बहुत देर, एक घंटा। तो यहाँ इस लेसन में आपको दिया गया ही दिया है कि खेल बहुत देर तक, तो ये है इसका राइट ऑप्शन, बहुत देर तक चलता रहा। तो बच्चों ये हो गए हमारे इस लेसन के जो सवाल जवाब होते हैं वो। तो आपको क्या करना है, इन सवाल जवाबों को अच्छे से देखना है। देखिए फिर से एक बार देखिए सभी बच्चे, आप वीडियो पॉज करके भी उसके आंसर्स देख सकते हैं और अपनी अपनी कॉपी में लिख सकते हैं। ओके, और ये है हमारे दूसरे पन्ने पर जो सवाल जवाब है इसके। तो सभी बच्चे क्या करेंगे, यही सवाल जवाब अपनी अपनी जो कॉपी है, अपनी अपनी जो किताबें हैं उनमें लिखिए और अच्छे से याद करिए। ठीक है, thank you.